नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Study uk में। Online Study uk में हम आज बात करेंगे शैलेश मटियानी जी की, ठीक है। शैलेश मटियानी जी के जीवन पर प्रकाश डालेंगे और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप जानकारियों से अछूते रहें, ठीक है। तो ये जो टॉपिक चल रहे हैं का हिंदी वगैरह के, हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, तो इनके बारे में शैलेश मटियानी जी के बारे में बात करें तो शैलेश मटियानी जी उत्तराखंड से ही संबंधित हैं, ठीक है। उत्तराखंड से प्रसिद्ध कवि और लेखकों में से शामिल हैं ये, ठीक है। इन्हें इनकी रचनाएं काफ़ी पहाड़ से प्रेरित होकर लिखी गई हैं, जीवन संघर्षों पर आधारित हैं। तो आइए बात करते हैं शैलेश मटियानी जी के जीवन परिचय की, ठीक है। शैलेश मटियानी जी के जीवन परिचय की बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था बाड़ेछीना गांव में हुआ था, ठीक है। बाड़ेछीना गांव जिला अल्मोड़ा उत्तराखंड है, उत्तराखंड में पड़ता है, अल्मोड़ा जिले में पड़ता है, ठीक है। मूल निवा मूल नाम इनका जो था रमेश चंद्र सिंह मटियानी था, ठीक है। कभी एग्जाम में पूछा पूछ लिया जाता है कि शैलेश मटियानी का जो मूल नाम था वो क्या था, तो रमेश चंद्र सिंह मटियानी था इनका नाम, ठीक है, मूल नाम। इनकी जो 12 वर्ष 1943 की अवस्था में इनके माता-पिता का देहांत हो गया था, ठीक है। इनकी जो शिक्षा हुई थी हाई स्कूल तक ही इनकी शिक्षा हो पाई थी। कहानी का प्रकाशन, इनकी पहली जो कहानी अमर कहानी रंगमहल में पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई थी, ठीक है, अमर कहानी नाम से। इसके बाद रचना कर्म इनका जो था रचना कर्म अमर कहानी के लिए इन्हें शक्ति ही जीवन उन्नीस सौ उनचास में दोराहा नामक लघु उपन्यास उन्नीस सौ उनचास में इन्होंने लघु उपन्यास लिखे, ठीक है। शक्ति ही जीवन और दो, एवं दोराहा नामक दो उपन्यास लिखे, लघु उपन्यास उन्नीस सौ अमर कहानी के लिए, ठीक है। एक पत्रिका थी जो अमर कहानी। तो पहला जो पहला कहानी संग्रह था इनका तैंतीस कहानियाँ, मेरी तैंतीस कहानियाँ, तो उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित हुआ ये, ठीक है। कहानियाँ डब्बू मलंग, इनकी जो कहानियाँ थी डब्बू मलंग, रहमतुल्ला, पोस्टमैन, प्यासा और पत्थर, दो दुखों का एक सुख उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित हुए थे ये सभी। चील, अर्धांगिनी, जुलूस, महाभोज, भविष्य और मिट्टी आदि इनकी कहानियाँ थी, ठीक है। पत्रिकाएं, जो पत्रिकाएं थी विकल्प और जनपक्ष पत्रिकाएं इन्होंने संपादन करा इनका, और पत्रों का संकलन जो करा लेखक और संवेदना उन्नीस सौ तिरासी में एक पत्र लेखक और संवेदना इनका संकलन है, ठीक है। इसके बाद की बात करें हम, इनके कहानी संग्रह की बात करें तो कहानी संग्रह इनकी मेरी तैंतीस कहानियाँ 1961 में प्रकाशित हुई, ठीक है। तो मेरी तैंतीस कहानियाँ में तैंतीस कहानियाँ लगभग थी इसमें। तो दो दुखों का एक सुख उन्नीस सौ छियासठ में, दूसरों के लिए उन्नीस सौ सड़सठ में, सुहागनी तथा अन्य कहानियाँ उन्नीस सौ अड़सठ में, सफ़र पर जाने के से पहले उन्नीस सौ उनसठ में, उनहत्तर में, ठीक है, हारा हुआ 1970, अतीत तथा अन्य कहानियाँ उन्नीस सौ बहत्तर में, मेरी प्रिय कहानियाँ हो गया, ठीक है, पाप मुक्ति और अन्य कहानियाँ। इसके बाद हत्यारे उन्नीस सौ तिहत्तर में, बर्फ़ की चट्टानें उन्नीस सौ चौहत्तर में, जंगल में मंगल उन, ठीक हो गया, महाभोज चील, जो महाभोज थी वो भी का, काफ़ी प्रसिद्ध कहानी संग्रह इन कहानी है इनकी, चील उन्नीस सौ छिहत्तर में, प्यासा और पत्थर उन्नीस सौ बयासी में इन्हें इन्होंने कहानी संग्रह प्रकाशित किया, ठीक है। इसके बाद नाच जमूरे नाच उन्नीस सौ नवासी में, माता तथा अन्य कहानियाँ उन्नीस सौ तिरानवे में, भविष्य तथा अन्य कहानियाँ, ठीक है, अहिंसा तथा अन्य कहानियाँ, भेड़े और गडरिये, ये भी काफ़ी प्रसिद्ध कहानी है इनकी। तो इसके बाद इन्होंने जो उपन्यास लिखे हैं, उपन्यास की बात करें तो हम बोरीवली से बोरीबंदर तक उन्नीस सौ उनचास एक काफ़ी प्रसिद्ध एक उपन्यास है, बोरीवली से बोरीबंदर तक, तो काफ़ी प्रसिद्ध उपन्यास है, ठीक है। कबूतर खाना 1960, हौलदार 1961, चिट्ठी सैन 1961 में, तिरिया भली की उन्नीस सौ बासठ में, किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई का, तो ये भी उन्नीस सौ इकसठ में ही, चौथी मुट्ठी उन्नीस सौ इकसठ में लिखी प्रकाशित हुई इनके उपन्यास। बारूद और बचूली उन्नीस सौ बासठ में, मुख्य सरोवर के हंस, एक मूठ सरसों, बेला हुई अबेर, कोई अजनबी उन्नीस सौ छियासठ में, दो बूंद जल, भागे हुए लोग इनके उपन्यास थे जो प्रसिद्ध अपने छटा बिखेरते रहे, ठीक है। आकाश कितना अनंत है, उत्तरा उत्तरकांड डेरे डेरे वाले उन्नीस सौ नब्बे अस्सी में, सवित्री उन्नीस सौ अस्सी में, गोपली गफूरन उन्नीस सौ इक्यासी में, बावन नदियों का संगम इन्होंने कहानी लिखी। अर्ध कुंभ की यात्रा उन्नीस सौ तिरानवे तिरासी में, मुठभेड़ हो गया, नागवल्लरी हो गया, माया सरोवर हो गया, चंद औरतों का शहर जो काफ़ी प्रसिद्ध कहानी है ये भी चंद औरतों का शहर उन्नीस सौ बयानबे में, ठीक है। पुनर्जन्म की बात 1970, जल तरंग 1973, बर्फ गिर चुकने के बाद 1974, उगते सूरज की किरण 1976, छोटे छोटे पक्षी 1977, रामकली 1978 और सर्पगंधा, ठीक है, जो एक प्रमुख कहानियाँ, काफ़ी कहानियाँ लिखी इन्होंने जो काफ़ी प्रसिद्ध भी हुई, ठीक है।
इसके बाद उपन्यास, काफ़ी उपन्यास लिखे इन्होंने। इसके बाद निबंध, निबंध की जो निबंध लेखन में भी इनका कार्य था। तो निबंध लेखन की बात करें, निबंध और संस्मरण इन्होंने काफ़ी लिखे। मुख्य धारा का सवाल, कागज की नाव जो काफ़ी प्रसिद्ध है उन्नीस सौ इक्यानबे में, ठीक है। रा महारा जो राष्ट्रभाषा का सवाल, यदा कदा, लेखक की हैसियत से किसके राम कैसे राम उन्नीस सौ निन्यानवे में जो काफ़ी प्रसिद्ध है ये भी, जनता और साहित्य उन्नीस सौ छिहत्तर, यथा प्रसंग कभी कभार उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। राष्ट्रीयता की चुनौतियाँ, किसे पता है राष्ट्रीय शर्म का मतलब उन्नीस सौ चौरानबे, ठीक है। इन्होंने काफ़ी निबंध और संस्मरण लिखे हैं ये, ठीक है। इसके बाद इन्हें जो सम्मान मिले हैं, सम्मान प्रथम उपन्यास बोरीवाली से बंद बोरी बंदर तक उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पुरस्कृत किया गया इसके लिए, प्रथम उपन्यास के लिए इनका। महाभोज उपन्यास कहानी के लिए, महाभोज जो कहानी है इनके लिए उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का प्रेमचंद पुरस्कार मिला इन्हें, ठीक है। सन 1977 में उत्तर प्रदेश शासन की ओर से पुरस्कृत किया गया। 1988 में फणीश्वर रेणु पुरस्कार दिया जाता, बिहार द्वारा दिया गया इन्हें। उत्तर प्रदेश सरकार का संस्थागत सम्मान मिला इन्हें। देवरिया केडिया संस्थान द्वारा साधना सम्मान मिला, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा डिलिट की उपाधि से मानद उपाधि दी गई इन्हें। उन्नीस सौ निन्यानवे में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा लोहिया सम्मान दिया गया, ठीक है। 2000 में केंद्रीय हिंदी निदेशालय द्वारा राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार दिया गया, ठीक है। और इनके नाम पे उत्तराखंड में पुरस्कार भी वितरित किया जाता है, ठीक है। शैलेश मटियानी पुरस्कार जो शैक्षिक स्तर को सुधारने के लिए दिया जाता है शिक्षकों को, काफ़ी प्रसिद्ध है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमें बताएं कि किस टॉपिक में वीडियो बनानी है तो हम ज़रूर बनाएंगे आपके लिए। और वीडियो में जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, फीडबैक ज़रूर दें और सपोर्ट बनाने के बनाए रखने के लिए धन्यवाद। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें चैनल को। धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड।